नमस्कार आम डॉक्टर केके अगरवाल प्रेजिडेंट हार्ट केर फांडिशन अफ इंडिया इंडिया ग्रूप एडिटर इन चीफ में टाक्स मेरा नाम संचिता है संचिता शर्थ का अर्थ क्या है कई सारे मतलब निकल सकते हैं लेकिन जो मतलब मैं बुलना चाहूँगा वो कर्मों से जोड़ना चाहूँगा संचित वर्थ बेसिकली संचित कर्मों से आता है और अगर मैं कर्म लेके चलूँ जो मैं इसमक्त में बोल रहा हूँ और जो मैं करने वाला हूँ या जो मैं कर रहा हूँ मेरे अभी के कर्म है वो अदामी कर्म है बाकी के जो मेरे सारे कर्म है वो संचित कर्म है चल कल जो मैंने किया परसो जो मैंने किया तरसो जो मैंने किया वो मेरे संचित कर्म है कुछ लोग कहते हैं जो पिछले जनम में विश्वास रखते हैं तो पिछले जनम के कर्म भी मेरे संचित कर्म है और जो लोग रीबर्त में विश्वास रखते हैं उसके साफ से पिछले जनम के मेरे मृत्यू के समयमे मैं जो भी था या थी उस समय में जो मेरे डेट्स थे कर्मों के, यानि कि मेरे जो कर्म निभाए और जो कर्म मेरे भोगने बाकी थे So at the time of death, मेरे जो negative debts, यानि कि वो डेट्स जो मुझे इस जनम में भोगने है, जिनका मुझे इस डेट को पूरा करना है उन कर्मों की एक installment बेलेगी जिसको बोलते हैं प्रारद कर्म और जो बजगए है वो संचित कर्म Therefore at the time of my death, I will carry with me my संचित कर्म along with a portion called प्रारद कर्म in the form of an installment of a bank तो इस जनम में में प्रारद कर्म तो भोगने ही है और संचित कर्म मेरा basic money in the bank कि अगर मैंने नहीं भी दिया तो आगले अगले जनम भी देना पड़ेगा तो लोग कहते हैं कि अगर मैं प्रारद कर्मों के लिए ही पैदा हुआ हूँ तो फिर मुझे अच्छे काम करने की जरूरत किया है मुझे दुप तो भोगने ही पड़ेगे तो आँसर इस नो प्रारद कर्मों के साथ-साथ अपने interest के साथ-साथ अपने installment के साथ-साथ आपका जो बैंक का एक installment है उसके साथ-साथ अगर आप मूल की money को भी वाफिस करना चाहो तो आप कर सकते हो इस लाइक आपको एक हजार रुपय का लोग लिया था और आपको 100 रुपय की installment है कि आपको हर साल 100 रुपय की installment देनी है और अगर आप pre-pay करना चाहो अपने बाकी के पैसों को तो आप pay कर सकते हो इस लिए हमारे वेदों में हमिशा काया है कि जब भी करो अच्छा कर्म करो positive balance लेकर आपने debts में ताति अगले जनम के भोवों को भी आप भोग सको Thank you